मुख्यमंतिरी जी जब चुनाव आ जाता है तो दलितों के घर पे खाना खाते हैं और एट्रो सिटी इतना ज्यादा ज्यादा बढ़ चुका है कि अगर उसका एक जानवर भी किसी के खेत में चला जाता है तो जाया जा सकता है ऐसा ही घटना हम आपको बता रहा है जनपत गोरखपूर के हरपूर भुदात ठाना अंतर गत एक ग्राम सबाका और यहाँ पे जो है लगबग एक हपते होने को है धारा 307 भी लगा आई पीसी का एक्ट 307 भी लग चुका लेकिन अभी तकारों फीत गिरपतार नहीं हुए है और इस परिवार का होसला बढ़ाने के लिए परिवार के साथ उनके मांग के लिए इस समय आजाद समाज पार्टी चंदर सेखर आजाद दिकी पार्टी के जिला देख्च और विदान सबाद देख्च भीमार्मी के लोग यहाँ पे उपस्तिता कार करता है काफी भीन थी लगबख सो डेर सो लोग आए हुए थे हर्पूर भूधार ठाने पर बगल में थाना है अब हम कुछ समय लेट हो गया है आने में तो फिलाल जीतने लोग है इनी लोगों से बातचीत होगी भाया क्या मामला राय पूरा का इसे एक ब्यक्ति को जान से मानने की कोसिज किया किया घ्ना कि देखिए मामला एक छोटे से बकरी के बच्ये को ले करके है जो डलित परिवार का एक छोटा सा बकरी का वच्चा खेत में जाने से उस परिवार को इतनी पिटाई की गई कि उसकी जान जाने की संभावना है और इस परिवार को अभी तक न्याय नहीं मिला यह फाईयार दर्ज हुआ है लेकिन अभी तक कि इसमें नौ लोग अपरादी हैं और किसी की गिरफतारी नहीं हुई लड़ें गागए और मुक्क्यमंत्रीन जी के जिले में जाजस समाच पार्टी के रहने माला परिवार اकर पूरे अंगम पूरे उतर-प्रदेश को शुरचित पार्षित कैसे रखेंगे इब में पारादी आरे सब्सेट बिल्डोजर जो चल रहे हैं लेकिन आज आप देख रहे हैं कि पीडित परिमार के साथ जो हो रहा है हुね आहि मिल रहा है। परिवार का लोग को यहां पर आये हुए हैं परिवार में चोटे-चोटे-चोटे बच्चे हैं और यह जो है संगठन और पार्टी के लोग उनके समर्थन में हैं अपने जिन्दगी और मौ से जूज रहे हैं यहां पे लगबग एक हपते होने को हैं आपके अनुसार ऐसा रोप रहा कि एक हपता होने को है फायार दर्ज हुए लेकिन अभी तगीर अपतारी नहीं हो पाई है मानी मुख्यमंध्री जी की पुलीस है गोरपुर में और शासन बेवस्था प्रसाशन की बेवस्था समीं उनके हाथ में है और उनका कहना होता है कि अपरणियों का छक्का चूट रहा है कहां तक छूट रहा है आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी पर्तिकिरिया देखार के जरूर बताएगा कि यहां मामला कैसा है आपकी पर्तिकिरिया क्या होती है क्या कहेंगे सर अगर यहां पर ऐसे भीमार्मी आजास्समाजपाल्टी को आने के बावजूद कारवाई नहीं होती तो आप लोगो का अगला कदम क्या होने वाला देखिए पहले तो हम लोग आउगत करवाया है सच्चो साहब को और उन्होंने हमको अजासन दिया है कि हम आपको थोड़े और समय लेते हैं और आरोप्यों को गिर्वतार करवाया जाएगा देखिए करवाय नहीं हुआ तो हम लोग सीओ यससपीक पास जाएंगे उनके अवास का घिराव करेंगे उनको निकलने नहीं दिया जाएगा और देखिए ए जान लीजिए कि हम लोग बैठने वाले नहीं पहली बात तो आपको बता रहे हैं कि जो हरपूर में मामला हुए अब देख सकते हैं कि एक जानवर होता है जो जानवर किसी के खेत में पढ़ गया था ऐसा आरोफ है लोगो का कि जो बकरी थी ओचरने के लिए किसी के खेत में चली गई तो यहां के ठाकरों यहां के साइथवारों ने यह सी विराधरी के एक ब्याक्ति को एक परिवार को इतना जादा पीट दिया कि उसकी हत्तिया होने वाली थी अभी तक बुधट थाना अरोपियों को पकड़ने में असफला है कैसी पुलिस की करवाई है मुख्यमंत्री जी का कैसा पुलिस है जो अभी तक जो आरोपित हैं उनको गिरफतार नहीं कर पा रहा हैं उनका कहना है कि पुलिस उनसे बार-बार कह रही है कि आप लोग पता क करके बताईए जब पुलिस का काम लोग करेंगे तो पुलिस क्या करेंगी आप कमेंट बॉक्स में लिग के बताईएगा क्या कह रहे हैं पहले मैं अपना परिशे देदूं मैं राजनाथ राओ विदानसवाव पाध्यच आजा समाज पार्टी विदानसवास आजनवा से और मैं ये कह रहा हूं कि बाकी बात हमारे सीनियर गार्जन कह चुके हैं और हरपुर्थाना के असो के माध्यम से हम लोगों ने अवगत कराया हैं उन्होंने कहा कि दस तारीक तक हमको समय देजिए गाउं के लोग कभी इस तरह से एक जूट नहीं होते हैं कहीं न कहीं बहुत बड़ा आत्या चार हुए तब जाकर के गाउं के लोग इस तरह से रोड़पे आये हैं आज तो केवल हरपूर में इतना बड़ा जन संक्य आई थी इसके पाथ हम लोग जीले पर जाएंगे परदेश पर जाएंगे जब तक उस परिवार को न्याय नहीं मिल जाएगा आरोपिय की गिरपतारी हो नहीं जाएगी तब तक हम लोग चाहिन से नहीं बैठने बाले अब देख लिजी एकब गुमाना चाहेंगे कि बगल में ठाना है औब बगल के ठाने पर ही हम बखूद हैं ठाने के करवाई ही ऐसा είναι एक असंदोस जनक करवाई है ठानेगी पूरे गाओं के लोग एक साथ समर्थन करते हुए और उस दोसियों को सजा दिलाने के लिए एक साथ सभी लोग आए हुए है और निवेदन की हैं थाने पर जाकर करके कि इस पर करवाई हो आगे देखना यह है कि माननी मुख्यमंतिरी जी की पूलीस योगी अदित्यनाजी जी की पूलीस कैसी करवाई करती है गाओं के लोग आप लोग गाओं के हैं अब बगल वाले क्या जैसे दिन मारे हैं उस दिन हम लोग घर पई ही थे तो जी दिन हम लोग खबर मिली था हम लोग गय है उनके घर देखने के लिए तो देखें अगय तो क्या हुआ था एक दम पूरा मरे हुए हालत भी थे वह समले वह लिकूल मरे उनको विलकुल होस नहीं था सार तीन पढ़ गया था विल्कुल मरे हुथे सब्सक्राइब फेक दिये थे मारके परिवार का हालत तो सब्सक्राइब वो उमरे हुए तो रोरो का बुरा हल था हम खुद लाज के लिए गया थे बुलाएं को डाक्रीम ले गए इधर भी आए तो तुरंत पुरा एफ और लिखवाए और हम आज आठवा दिन हो गया कोई करवाई नहीं हो रहा है हम लोगा के दूरे के हैं लेकिन अब बताये का करी तो चोड़ तालवारे समारा जा रहा है छेगड़ी अगर जो खेत में पर गई तो इतना उल्कुल मार दिया कूँ अमरने बाला है हम लोग यह सुने हैं तो इसाँ चाहित आफ्य उसी हालती बहुत गबीर है यह मामला देख करके आप समझ पारा है कि सबका साथ सबका विकास कहां तक सही है दर्ती पे कितना है और आसमान पे कितना है कमेंट करके जरूर बताएगा